अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी और मज़े के French fries, honey barbecue French fries बनाएंगे। बहुत ही यूनिक तरीका है, तो चलें इस यमी सी रेसिपी को स्टार्ट करते हैं और मज़े के french fries बनाते हैं। french fries बनाते हुए मैं आपके साथ बहुत ही यूनिक टिप्स शेयर करूंगी जिससे आपके french fries बहुत ही अच्छे बनेंगे। हमने आलू ले लिए हैं और इसके हमने साइडों से जो इसकी शेप बनाएंगे जिससे आपके french fries जो हैं वो इक्वल एक ही साइज़ में बनेंगे और बहुत देखने में खूबसूरत लगते हैं। इस तरह से साइडों से इस तरह से निकाल लेंगे और इस तरह से आपके जो french fries हैं इक्वल साइज़ में आएंगे और बहुत ही अच्छे लगेंगे देखने में भी। तो इस तरह से सारे french fries काट लेंगे हम और बाउल के अंदर ऐड करते जाएंगे। जितने आपको french fries चाहिए आप उतने आलू ले सकते हैं। हमने यहाँ पर तीन आलू लिए हैं दरमियाने साइज़ के, उसको छील लिया है अच्छे से। अब हम इसको कट कर लेंगे। ये बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही टेस्टी french fries बनते हैं। french fries बहुत ही डिफरेंट तरीक़ों के साथ तैयार किए जाते हैं और बहुत ही इसके जो यूनिक रेसिपीज़ होती हैं। तो जो मैं आपके साथ ये वाली रेसिपी शेयर कर रही हूँ ये बहुत आसान रेसिपी है और बहुत यूनिक है। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। अगर ट्राई करेंगे तो ज़रूर मेरे साथ पिक्चर्स को शेयर करिएगा इंस्टाग्राम पर भी। तो इंस्टाग्राम का जो लिंक है वो आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, अगर आप वहाँ पर भी ज्वाइन करना चाह रहे हैं मुझे तो कर सकते हैं। तो हम अब यहाँ पर कर लेंगे french fries की कोटिंग। इस तरह का जो बैग होता है ये इजीली हर घर में अवेलेबल होता है, तो उससे मैं आपको इसकी कोटिंग करना बताऊंगी। कोटिंग के लिए सबसे पहले हमें चाहिए एक कप मैदा, टू tbsp ऐड कर देंगे cornflour, one tbsp ऐड करेंगे इसके अंदर चावलों का आटा, half tsp ऐड करेंगे salt, one teaspoon ऐड कर देंगे Garlic powder, half teaspoon इसके अंदर हम ऐड करेंगे Black pepper और सारे मटेरियल को मिक्स कर लेंगे। बैग को करेंगे फोल्ड और इसको इस तरह से मिक्स करेंगे। सारी कोटिंग इस तरह से अच्छे से मिक्स हो जाएगी। fries को कर लेंगे अच्छे से वॉश और स्टेनर के अंदर रख के अच्छे से इसका जो पानी है उसको स्टेन कर लेंगे और इसके अंदर अब हम कोट कर देंगे। बैग के अंदर सारे french fries ऐड करेंगे। अगर किसी ने इस तरह से french fries पर कोटिंग की होगी तो उसको आइडिया होगा कि कितने अच्छे से french fries पर कोटिंग होती है। अगर आप लोगों ने ट्राई नहीं किया तो एक दफ़ा मेरे कहने पर ज़रूर ट्राई करें। बहुत ही अच्छी तरह से सारे french fries पर कोटिंग होगी और बहुत टेस्टी french fries बनते हैं। इस तरह से इस तरह से हाथों की मदद से शेक करेंगे और बहुत ही अच्छे से ये देखिए कोट हो चुके हैं हमारे french fries. ये देखिए सिंगल सिंगल french fries पर कितने अच्छे से कोटिंग हुई है। अब हम इसको सेपरेट कर लेंगे और जो एक्स्ट्रा जो हमारी कोटिंग वाला मटेरियल बच गया है आप इसको किसी जार के अंदर स्टोर करके रख सकते हैं और दोबारा से ये जो बचा हुआ मटेरियल है आप इसको दोबारा से भी यूज़ कर सकते हैं।
अब हम इनको कर लेंगे fry. इस बात का ध्यान रखें कि आपका जो ऑयल है वो अच्छे से गर्म होना चाहिए। अगर आप ठंडे ऑयल के अंदर अपने french fries डाल देंगे तो आपके जो french fries है वो बिल्कुल भी क्रिस्पी नहीं बनेंगे और टेस्टी भी नहीं बनेंगे। और अब आपके सामने मैं आपको दिखाऊंगी कि जो हमने सारी कोटिंग की थी वो सिंगल सिंगल french fries पर किस तरह से लगी हुई है और ये बिल्कुल भी उतरेगी नहीं। तो बहुत ही टेस्टी और बहुत ही मज़े के french fries बनते हैं। तो इस तरह से अगर आप सिंपल french fries भी इस तरह से खाना चाह रहे हैं तो आप खा सकते हैं। ये बहुत टेस्टी लगते हैं। Ketchup के साथ सर्व कर सकते हैं, मायो के साथ सर्व कर सकते हैं, या आप जिस भी डिप के साथ खाना चाहें आप इसको एंजॉय कर सकते हैं। तो अभी हम बनाएंगे honey bbq French fries. तो हमारे french fries तो बन गए हैं। ये देखिए, देखने में कितने खूबसूरत लग रहे हैं और बहुत ही क्रिस्पी बने हैं। तो बहुत टेस्टी बनते हैं इस तरह से french fries. तो बहुत डिफरेंट तरीक़ों के साथ french fries बनते हैं। अगर आप, मेरे पास बहुत सारी french fries की रेसिपीज़ हैं, अगर आपको चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में बताएं, मैं आपके साथ सारी रेसिपीज़ को वन बाय वन करके शेयर करूंगी। और जो पहली दफ़ा मेरी वीडियो को देख रहा है वो प्लीज़ मेरे चैनल को Subscribe कर ले और bell icon को ज़रूर प्रेस करे, क्योंकि ये बिल्कुल फ्री है और इससे मेरी न्यू आने वाली जो रेसिपीज़ हैं वो आपको सबसे पहले देखने को मिलेंगी। तो बहुत ही टेस्टी और यम्मी से french fries हमारे बनकर रेडी हो चुके हैं। तो अभी हम इसको एक प्लेट के अंदर निकाल लेते हैं और अब हम तैयार कर लेते हैं सॉस। मैं जो सॉस की क्वांटिटी आपके साथ शेयर कर रही हूँ, जितने मेरे पास french fries हैं मैं उसके मुताबिक सॉस को रेडी कर रही हूँ। आपके पास जितने french fries हैं आप उसके मुताबिक सॉस जो है वो बनाएं। तो मेरे पास थे थ्री मीडियम साइज़ के आलू, जिसके मुताबिक मैं जो सॉस है आपके साथ शेयर करूंगी। मैंने five tbsp tomato ketchup लिए हैं और अब हम इसके अंदर ऐड कर देंगे टू tbsp Honey. अब चम्मच को हिलाते हुए सॉस को पका लेंगे थर्टी टू फोर्टी सेकेंड के लिए, मिक्स करते हुए। ये सॉस जो है वो बहुत टेस्टी बनती है और इसके अंदर french fries जो हैं वो बहुत टेस्टी लगते हैं। तो एक दफ़ा ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई करें, तो ये बहुत ही टेस्टी बनने वाले हैं। इस तरह से आपने पहले कभी भी french fries नहीं खाए होंगे, तो ये honey bbq French fries आपको बहुत पसंद आने वाले हैं। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर मस्ट है, और जिन्होंने Subscribe नहीं किया तो वो प्लीज़ ज़रूर Subscribe कर लें और यम्मी यम्मी रेसिपीज़ को देखने के लिए मेरे चैनल पर जाएं। मैंने बहुत सारी टेस्टी और यम्मी सी रेसिपीज़ मैंने पहले भी बनाई हुई हैं और नेक्स्ट भी बहुत अच्छी और मज़े की रेसिपीज़ आने वाली हैं। अगर आपको और कोई रेसिपी चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, मैं आपके साथ ज़रूर उस रेसिपी को शेयर करूँगी। और ये देखिए कितने मज़े के french fries लग रहे हैं और बहुत ही ब्यूटीफुल लगते हैं और बहुत ही टेस्टी बनते हैं। तो ज़रूर एक दफ़ा इस रेसिपी को ट्राई करें, बहुत ही टेस्टी और मज़े के french fries बन चुके हैं। तो अब हम इसको कर लेते हैं डिश आउट। तो इसके ऊपर हम स्प्रिंकल करेंगे सीसम सीड्स अगर आप ऐड करना चाहें तो आप कर सकते हैं, ये ऑप्शनल है। तो ये देखें ब्यूटीफुल भी बहुत लग रहे हैं और बहुत ही टेस्टी बनते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट अच्छी सी रेसिपी के साथ। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। और अगर आपको पोटैटो पिज़्ज़े की रेसिपी चाहिए या फिर आपको कैंडी ऑमलेट की रेसिपी चाहिए या फिर आपको जंबो टॉर्टिला रैप की रेसिपी चाहिए तो इतनी सारी रेसिपीज़ मैं अपने यमी यमी रेसिपीज़ अपने चैनल पर डाल चुकी हूँ, अपलोड कर चुकी हूँ। तो ज़रूर एक दफ़ा उस रेसिपीज़ को देखें और कमेंट बॉक्स में बताएं कि हमने कैसी बनाई।